आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में ऐप ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो रहा है या फिर आपके फ़ोन में ऐप ऑटोमेटिक डाउनलोड हो रहा है तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो यहाँ पर अगर ये प्रॉब्लम आपको आ रही है अपने फ़ोन में तो आपको सबसे पहले अपने फ़ोन का नेट बंद करना है, यानी कि डेटा को बंद करिए। अगर आपका फ़ोन वाईफाई से कनेक्ट है तो वाईफाई को डिस्कनेक्ट करिए, यानी कि वाईफाई को बंद करिए। और उसके बाद अपने फ़ोन में आपको कुछ सेटिंग्स अप्लाई करनी है। उसके बाद आपके फ़ोन में ऐप अपने आप डाउनलोड नहीं होगा। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। उसके बाद नीचे आइए, यहाँ पर नीचे आकर आएगा प्राइवेसी प्रोटेक्शन, इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करके नीचे आइए, यहाँ पे आएगा स्पेशल परमिशन, इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करके आएगा यहाँ पर नीचे देख सकते हैं इंस्टॉल अननोन ऐप्स, इस पर क्लिक करिए। और ये आपके फ़ोन में अननोन सोर्सेस के नाम से हो सकता है। और अगर आपको ये नहीं मिलेगा तो सेटिंग ओपन करने के बाद ऊपर सर्च सेटिंग्स ऑप्शन पे क्लिक करिए। उसके बाद टाइप करिए U N K N O W N, unknown type करने पर आ जाएगा आपके सर्च में अननोन सोर्सेज या फिर इंस्टॉल अननोन ऐप्स, तो इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करके ये वाला पेज आएगा। अब नीचे आकर इंस्टॉल अननोन ऐप्स पे क्लिक करिए। अब यहाँ पर आपके फ़ोन के सारे ऐप आ चुके हैं। उसके बाद यहाँ पर आएगा, नीचे स्क्रॉल करिए तो नीचे आपको मिलेगा क्रोम, क्रोम पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर आएगा अलाउ फ्रॉम this source, अगर आपका ये चालू है तो इसे बंद करिए यहाँ से। तो इसे बंद करके बैक आइए। उसके बाद नीचे आइए, नीचे आकर यहाँ पर आएगा गेट ऐप्स, इस पर क्लिक करिए। और अगर आपके पास वीवो ओप्पो का कोई फ़ोन है तो उसमें आएगा ओप्पो स्टोर या फिर वीवो स्टोर के नाम से, तो उस पर क्लिक करिए और अलाउ फ्रॉम this source इसे बंद करिए। इस पर क्लिक करके तो इसका अननोन सोर्स बंद करने के बाद बैक आइए और अब नीचे आएगा play store, Google play store, इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करके अलाउ फ्रॉम this source इसे बंद करिए।
तो यहाँ पर इन सारे ऐप्स का अननोन सोर्स बंद करने के बाद बैक आइए। और अगर आपके फ़ोन में कोई ऐसा सॉफ्टवेयर है जिससे कि ऐप डाउनलोड हो रहा है तो यहाँ पर उसका अननोन सोर्स बंद करिए। और अब यहाँ पर बैक आ जाइए और बैक आने के बाद सेटिंग में ही नीचे आइए। नीचे आके यहाँ पे ऐप्स पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर मैनेज ऐप्स पे क्लिक करिए और ये मैनेज ऐप्स आपके फ़ोन में ऐप मैनेजर या फिर ऐप मैनेजमेंट नाम से हो सकता है। अब यहाँ पर आने के बाद ऊपर राइट साइड में तीन डॉट पे क्लिक करिए। तीन डॉट पे क्लिक करके आएगा रीसेट ऐप प्रेफरेंसेस, इस पे क्लिक करिए। इस पे क्लिक करने के बाद नीचे आएगा रीसेट ऐप्स, इस पे क्लिक करिए। तो रीसेट ऐप्स पे क्लिक करके आपके फ़ोन का कोई डेटा डिलीट नहीं होगा, बस आपके फ़ोन के एप्लीकेशंस की सेटिंग्स रीसेट होगी। तो कोई डेटा डिलीट नहीं होगा। तो रीसेट ऐप्स पे क्लिक करिए और इस प्रोसेस को कर लीजिए। हमने पहले से कर लिया है तो कैंसिल करेंगे, बट आप रीसेट ऐप्स पे क्लिक करके इसे रीसेट करिए। उसके बाद अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए, तो यानी कि फ़ोन को बंद करके चालू करिए। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के बाद अब आप अपने फ़ोन में इंटरनेट यानी कि मोबाइल डेटा ऑन कर सकते हैं और देख सकते हैं कोई ऐप अब ऑटोमेटिक डाउनलोड नहीं होगा। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।